हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करेंगे Snowman Logistics Ltd से रिलेटेड। शेयर के पीछे की वजह क्या है, है ना, वो तो आपने मोस्टली देखा ही होगा, बट और भी बहुत सारी चीज़ों से रिलेटेड हम बातें करने वाले हैं। आप अगर लास्ट तक वीडियो में देखोगे ना तो आपको समझ में आएगा कि ये वीडियो आपके लिए कितना बेनिफिशियल हो सकता है। तो लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा। हम बात करेंगे इसके fundamental, technical, financials as well as इसके चार्ट पैटर्न से रिलेटेड बातें करेंगे। बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, I am Smallcap Investor channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को देखना है, सीखना है। जितना सीखोगे आज नहीं तो कल उसका फायदा होता हुआ नजर आएगा। सीखने के लिए वीडियोज है, जाके वीडियोज को देखिए, बहुत ज्यादा आपको ज्ञान मिलेगा। साथ में अगर आप वाकई सीरियस है, आप पैसा बनाना चाहते हो STOCK MARKET में, तो आप हमारे इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो, जहां पर हम चीजें बताते हैं कि कब लेनी है, कब बेचनी है, क्यों लेनी है, क्यों बेचनी है, है ना। Basics to advance research, fundamental, technical, सब चीज समझाई जाती है। Risk reward ratio, risk management. एक बार आपने कोर्स किया तो बस आपको वो करना है जो यहाँ पर आपको पढ़ाया जाएगा। उसके बाद आपके पैसे धीरे धीरे आराम से बनते रहेंगे और जिंदगी भर तक बनते रहेंगे। पच्चीस हजार रुपये का कोर्स है, थ्री मंथ्स की हैंड होल्डिंग है, strategy use in stock market है, है ना, सब चीज आपको दिया जाता है। एक बार कोर्स करिए, सीखिए, समझिए, आपको चीजें समझ में आएगी। Double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दो नंबरों को सेव करके इस कोर्स की डिटेल ले सकते हो। और साथ में काम करना है तो भी आप इन नंबरों पे कांटेक्ट करके साथ में काम कर सकते हैं। स्नोमैन से रिलेटेड बातें करेंगे तो सबसे पहले क्या हमने स्नोमैन से रिलेटेड कभी पहले भी बात करी है, तो एक बार हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो स्नोमैन की बात करें तो एज सच इस शेयर ने अच्छे खासे रिटर्न नहीं दिए, ठीक है। हम इस शेयर से रिलेटेड काफी टाइम पहले से वीडियो बनाते आ रहे हैं, ओके, बट मुझे लगता है कि यहाँ पर इस शेयर में जान अब आई है, ठीक है। तो थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं तो आपको यहाँ पर समझ में आएगा। देखिए यहाँ पर स्नोमैन से रिलेटेड दो महीने पहले भी वीडियो बनाई थी, ठीक है। उससे पहले भी आप देखेंगे तो यहाँ पर स्नोमैन से रिलेटेड एक साल पहले वीडियो बनाई है कि कंपनी के मालिक यहाँ पर शेयर को खरीद रहे हैं। उस टाइम प्राइस फोर्टी फोर रुपीज का था। अभी की बात करें तो अभी लगभग लगभग शेयर प्राइस लगभग सेवेंटी वन और एटी फोर का हाई लगा के आता हुआ दिखाई दिया है, ठीक है। तो एट, फोर्टी फोर से एटी फोर देखोगे तो अच्छे खासे रिटर्न है, बट स्टिल यहाँ पर अब क्या हो सकता है उससे रिलेटेड हम यहाँ पर बातें करेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। स्नोमैन करता क्या है पहले जान लेते हैं। देखिए यहाँ पर ये लॉजिस्टिक, जैसे कि नाम है लॉजिस्टिक्स, तो लॉजिस्टिक्स से रिलेटेड ही काम करता है, बट ये जो लॉजिस्टिक है ना ये थोड़ा सा अलग तरीके का है। ये चील्ड लॉजिस्टिक प्रोवाइड करता हुआ नजर आता है जो टेम्परेचर से रिलेटेड होता है। यहाँ देखिए यहाँ पर temperature control logistic including But not uh, limited to storage, transportation by road and distribution uh, of product requiring a temperature control environment, है ना। तो टेम्परेचर कंट्रोल एनवायरनमेंट से रिलेटेड यहाँ पर ये लॉजिस्टिक प्रोवाइड करता हुआ नजर आता है। अच्छी खासी कंपनी यहाँ पर दिखाई देती है। आप चाहो तो एक बार इनकी वेबसाइट पे विजिट करो तो आपको बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर समझ में आती हुई दिखाई देगी कि कंपनी किस तरीके से काम करती है, क्या बिजनेस मॉडल है, क्या यहाँ पर warehouse distribution, value added services, वो सब चीज़ यहाँ पर कंपनी अच्छा खासा काम करती हुई दिखाई दे रही है। यहाँ देखिए 20 सिटीज में है, 43 वेयर हाउसेज है, 600 प्लस फ्लीट साइज है, 319 चैम्बर्स है, 500 प्लस सिटीज को कवर कर रखा है। और यहाँ पर देखिए पैलेट कैपेसिटी लगभग one lakh thirty nine thousand three one nine के आसपास है। तो पैन इंडिया को है ना यहाँ पर ये कंपनी कैप्चर करती हुई नजर आती है। तो थोड़ा और आगे बढ़ते देखिए, सबसे पहले मार्केट कैप की बात करें तो एक हज़ार एक सौ सत्तानवे करोड़, मतलब स्मॉल कैप है। स्मॉल कैप की जब बात करूं तो दो चीज याद रखिएगा। सबसे पहले हमारी एक्सपर्टीज इसमें है, तो I am Smallcap Investor, इसलिए हमारे चैनल का नाम भी है। दूसरा, आ, आ, अगर मैं स्मॉल कैप की बात करूं तो दो चीज याद रखिएगा, पहले तो स्मॉल कैप, दूसरा चार्ट, कि यहाँ पर जब शेयर भागता है ना तो अच्छा खासा भागता हुआ नजर आता है। आपको दिख रहा होगा कि कैसे शेयर बीस रुपए वाला कितना यहाँ पर सत्तर अस्सी रुपए में आ गया, बट जब शेयर गिरता है ना तो वो सत्तर रुपए वाला स्टॉक्स का भी यहाँ पर दस बीस तीस रुपए में आ जाता है। वो चीज को आपको क्या है देखना है, इसलिए स्मॉल कैप में थोड़ा रिस्की होता है, बट अगर आप सही टाइम पे एंट्री करके सही टाइम पे एग्जिट करते हो है ना तो आपके पैसे बनते हुए नजर आएंगे, ये डेफिनेट बात है। इसलिए आप देखते हो कि जितने भी बड़े-बड़े इन्वेस्टर है वो सारे के सारे लोग स्मॉल कैप और मिड कैप में ही काम करते हुए नजर आते हैं। यहाँ पर बात करेंगे पीई की, तो स्टॉक का पी 94 का है, तो बहुत महंगा नजर आता है क्योंकि इंडस्ट्री का पी केवल 39 का है। आरओसी आरओई की बात करें तो यहाँ पर देखिए आरओसी आरओई कुछ खास नहीं है। तो मैं यहाँ पर हमेशा कहता हूँ, क्या कहता हूँ कि आरओसी आरओई और पी है ना, इनको देखना है, बट इतना नहीं डूब जाना है कि आप यहाँ पर इसी में ही खोए रहे। अगर आप इसी में ही खोए रहे तो आपके पैसे जिंदगी में नहीं बनेंगे, है ना। आप देखते रह जाओगे कि यहाँ पर 70 का पी आ गया, 80 का पी आ गया, तो पी तो वैसे तो जितना कम हो उतना अच्छा होता है, बट स्टिल चीज़ों को आपको डिफरेंट एंगल से देखना होगा, आपको स्टॉक मार्केट के नज़रिए से देखना होगा, पढ़ाई के मकसद से नहीं देखना होगा। पैसे कमाना पढ़ाई में आसान होता है, बट यहाँ पर जब हम रियल मार्केट में आते हैं ना तो चीज़ें अलग दिखाई देती हुई नजर आती है। इसके अलावा थोड़ा आगे बढ़ते हैं, आपको समझ में आएगा कि कंपनी का ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन 74% था लास्ट क्वार्टर का, 20% की सेल्स ग्रोथ है, रिटर्न ऑन एसेट भी ठीक है, 66% के आसपास का डेट है, 10 की फेस वैल्यू भी है, है ना। तो सब कुछ अच्छा यहाँ पर नजर आता है। थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं तो आपको यहाँ पर चीज़ें समझ में आएगी। क्या समझ में आएगा कि कंपनी यहाँ पर यहाँ पर काम कर रही है और लगातार अच्छा खासा काम धीरे धीरे ग्रेजुअली, यहाँ पर जहाँ पर 2021 में 64 करोड़ रुपए की सेल्स थी, अभी 126 करोड़ की सेल्स हो गई है, बढ़ती हुई नजर आई है, डबल होती हुई नजर आई है। एज वेल एज जो कंपनी घाटा दिखा रही थी वो यहाँ पर अच्छा खासा प्रॉफिट शो कर रही है। यहाँ पर और चीजें देखी जाए तो आपको समझ में आएगा इस कंपनी की सेल्स ग्रोथ धीरे धीरे ग्रेजुअली बढ़ती हुई नजर आ रही है। 100 करोड़ से यहाँ पर 500 करोड़ पहुंचे हैं, 20 करोड़ से प्रॉफिट थोड़ा सा यहाँ पर उस तरीके से नहीं बना है, <coughs> इसे भी हमने यहाँ पर मानना पड़ेगा। थोड़ा आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर रिजर्व्स की बात करें, कंपनी के रिजर्व्स दो सौ इक्यावन करोड़ के हैं, साथ में बोरोइंग थोड़ी बहुत यहाँ पर कंपनी के पास दो सौ अठहत्तर करोड़ रुपए की है जो बढ़ती हुई नजर आ रही है, जो कि अच्छी बात यहाँ पर नहीं है, क्योंकि यहाँ पर बोरोइंग बढ़ेगी तो इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा, फिर उसका ultimately effect profit net profit पे यहाँ पर पड़ता हुआ नजर आएगा। वर्किंग प्रोग्रेस में चौदह करोड़ रुपए, पिछहत्तर पैंतीस करोड़ का इन्वेस्टमेंट और कैश की बात करें तो लगभग नौ करोड़ रुपए का कैश भी यहाँ पर कंपनी के पास है। थोड़ा आगे बढ़ते हैं तो आपको समझ में आएगा कि देखिए लास्ट टाइम एक साल पहले ही वीडियो बनाई थी, मैंने आपको बताया था कि कैसे यहाँ पर प्रमोटर्स अपनी शेयर होल्डिंग बढ़ा रहे हैं। तो देखिए चालीस से इकतालीस करी, इकतालीस से तैंतालीस करी, तैंतालीस से चौवालीस करी, अब पैंतालीस के आसपास है। और अगला क्वार्टर जब होगा तो आपको समझ में आएगा कि प्रमोटर्स ने दोबारा हिस्सेदारी यहाँ पर बढ़ा ली है, जो कि यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी कि यहाँ पर देखिए ये है प्रमोटर्स, तेरह लाख शेयर यहाँ पर खरीदते हुए नजर आया है सड़सठ रुपए के भाव पे। शेयर का प्राइस क्या चल रहा है? शेयर का प्राइस चल रहा है सेवेंटी वन। खरीदे कितने में? सिक्सटी रुपीज के एवरेज प्राइस पे यहाँ पर बाइंग किया है, नौ करोड़ बत्तीस लाख के आसपास रुपीज के शेयर। तो इसी चीज से यहाँ पर समझ में आता है, क्या समझ में आता है कि शेयर में जान है। यह देखिए तेरह लाख शेयर, आठ लाख शेयर, है ना, फरवरी में फिर आठ लाख, उससे पहले सोलह लाख शेयर, यहाँ पर और समझ में आएगा चार लाख शेयर, पांच लाख शेयर। तो लगातार बाइंग कर रहे हैं, तो लगातार बाइंग कर रहे हैं, तो प्रमोटर्स तो पागल है नहीं, राइट। तो प्रमोटर्स के पास दिमाग भी है और किस वजह से काम यहाँ पर बाइंग कर रहे हैं वो सब चीज आपको समझ में आती हुई नजर आई। गेटवे डिस्ट्री डिस्ट्री पार्क्स लिमिटेड इनके यहाँ पर क्या है, प्रमोटर्स है। एफ आई की बात करें, एफ आई यहाँ पर धीरे से बढ़ाई थी बट अभी यहाँ पर कम कर लिया है। प्रमोट डी आई ना के बराबर है, एक परसेंट ही है। पब्लिक के पास यहाँ पर देखेंगे तो फिफ्टी वन परसेंट है, बट उसमें भी आप देखिए विजय एस के पास one point five five percent है, बाकी सबके पास यहाँ पर होल्डिंग नजर आती है। लगभग फिफ्टी परसेंट की होल्डिंग अभी भी पब्लिक के पास नजर आती है। ज्यादा लोगों को अभी भी नहीं पता, बट पता चलता हुआ नजर आएगा। जो मेरी स्टडी कहती है ना, मेरी स्टडी कहती है कि बहुत जल्दी लोगों को इस शेयर के बारे में पता चलता हुआ नजर आएगा और शेयर लोग बहुत ऊंचे भाव पे शेयर को लेने वाले हैं। बट सबसे पहले वीडियो में आगे बढ़ेंगे और यहाँ पर जानेंगे चार्ट से रिलेटेड दो बातें आपको बताऊंगा। सबसे पहले तो यहाँ पर देखिए चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट करिए, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। बैंक सेलिंग की बिल्कुल भी रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की आपको क्या करनी है, स्टडी करना है, सीखना है और ये नंबरों पर नोट करके सीख सकते हो और काम कर सकते हो। दूसरी बात, ये शेयर मेरे पास है तो इसलिए थोड़ा सा आ, इस चीज को देखिएगा कि शायद मैं अपने पर्सनल बेनिफिट के लिए ना बना रहा हूँ, तो इसलिए आपको फॉलो करने की जरूरत नहीं है इस वीडियो को, आप सीखने के पर्पज से यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पर थोड़ा सा आगे हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर देखिए मेरे कहने पर या किसी और के कहने पर शेयर को बिल्कुल भी नहीं लेना। क्या कहता हुआ नजर आ रहा है chart according to my study, ठीक है, मेरे को यहाँ पर ये चार्ट कहता हुआ नजर आ रहा है बस थोड़ा और, ठीक है, थोड़ा और झेल लो, फिर उसके बाद मैं यहाँ पर भागता हुआ नजर आऊंगा और अच्छा खासा भागूंगा, और इतना भागूंगा कि ये शेयर अच्छा खासा मैं आपके पैसे बना दूंगा, ठीक है ना। शेयर यहाँ पर स्टेज टू में चल रहा है, स्टेज वन टू थ्री क्या फोर क्या होती है वो यहाँ पर मैं अपने कोर्स में यहाँ पर बताता हूँ। तो स्टेज टू में ये शेयर चल रहा है, ठीक है, मार्केट की प्रेशर की वजह से थोड़ा सा नीचे आता हुआ दिखाई दिया है, तो 90% के रिटर्न तो ये हो गए, ठीक है, बट 90% के रिटर्न देख के ही खुश नहीं होना है। क्यों? क्योंकि जब स्टेज टू अच्छी से चलती है ना और PROMOTERS की बाइंग यहाँ पर आती हुई नजर आ रही है, और मुझे लगता है एक दो क्वार्टर के नंबर अच्छे और आ जाए, ठीक है ना, अच्छे नंबर आ रहे हैं कोई डाउट नहीं है, बट और अच्छे आ जाए तो यहाँ पर सोने पे सुहागा हो जाएगा और ये शेयर में ऐसी तेजी आती हुई दिखाई देगी जो सही में किसी ने नहीं देखी होगी, ठीक है। फिर लोग यहाँ पर इस शेयर को 130 140 के भाव पे खरीद रहे होंगे। तो मुझे यहाँ पर बुलिशनेस यहाँ पर दिखाई देती है, सब कुछ यहाँ पर अच्छा दिखाई देता है, बट स्टिल मेरे कहने पर किसी और के कहने पर लेना नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को सीखने के पर्पज से देखना है, यहाँ पर समझना है, और अच्छे से सीखना चाहते हैं, STOCK MARKET में करियर बनाना चाहते हो, खुद के बॉस बनना चाहते हो, तो सबसे पहले सीख लीजिए, फिर पैसे के बारे में सोचिए। To earn more first learn more. तो यार नंबर को नोट करके कोर्स मैसेज व्हाट्सएप आप मुझसे कर सकते हो। So thank you so much, God bless.